रेपिड एक्षन फोर्स टीम पहुंची जुनजनू समवेदन सिल छेत्रों में निकाला फ्लैग मार्च और से कारगिल दिवस पर निकाली जाएगी सहीद सम्मान यात्रावा मसाल जुलूस चिडावा में हुई प्रेस वारता चिडावा एसडियम ओफिस सवागार में पटवारियों और गिर्दावरों की हुई बैठके नहर की मांग को लेकर लाल चोक पर दोसो चार दिन से धरने पर बैठे किसानों ने कहा हमारे धहर्ये की परिक्षा ना ले सरकार अवेद देशी सराव हतकर सराव बेचान करते हुए पाय जाने पर दो आरोपियों को किया गया गिरपतार पुलिस ने बाइक चोरी के मामले में आरोपी को किया गया गिरपतार विधान सबा की बबाई उप तैसिल को 25 समिती बनाने की मांग खेतडी विधायक ने विधान सबा में उठाई मांग रेपिड एक्षन फोर्स टीम पहुंची जुनजनू समवेदन सिल छेत्रों में निकाला फ्लैग मार्च भारत सरकार के केंदरिय ग्रहम अंतराले के आदेश पर लालवास जैपूर में तैनात रेपिड एक्षन फोर्स आरेफ की 83 बटालियन के कमांडेट कुंदीब कुमार जैन के सूपर वीजन सहाय कमांडेट सोन्या के निर्तरतों में एक प्लाटून जुनजनू पहुंची यह टीम 28 जुलाई तक जुनजनू रहेगी डीएसपी विरेंदर सर्माव कोतवाल पवन चोबे के साथ मिलकर समवेदन सील एम अती समवेदन सील छेतर में परीचित अभ्यास किया तथा साथ ही स्थानिय पुलिस के साथ मिलकर मुख्य बाजारों एवं संपरदाइक रूप से समवेदन सील छेतरों में फ्लैग 26 जुलाई को कारगिल विजे दिवस के अवसर पर सहीद सम्मान यात्रा वे मसाल जुलूस निकाला जाएगा चिडावा में कबुतर खाना बसे स्टेंड स्थित महालक्समी जोयलर्स के कारेले में आये हो जित प्रेस वारता में भाजियोमो जिलादेक्स जैसिंग माठ ने जानकारी देते वे बताया कि कारगिल विजे की 25 वी वर्सगाट पर ये कारेक्रम आयजित किये जाएगे बाजियोमो जिलादेक्स माठ ने बताया कि चोथी बार आयजित होने वाली ये सहीद सम्मान यात्रा उध्यपुर्वाटी विदान सभा के पोशाना गाउं इस्थि चिडावा SDM ओफिस सवागार में पटवारियों और गिर्दावरों की हुई बैठके SDM ने दिये आवशक दिशानेर देश धारा 136 की पालना रिपोर्ट पेश करने के निर्देश दिये वहीं SDM ने ओनलाइन नामांतरन परकड़नों की समिक्षा की तथा M.A.C.T. परकड़नों का निस्तारण किया बैठक के दोरान SDM ने इजराय पालना नियायले से प्राप परकड़नों की समय पर पालना और संपर्क पोर्टल से प्राप परकड़नों के निस्तारण के निर्देश दिये नहर की मांग को लेकर लाल चोक पर दोसो चार दिन से धरने पर बैठे किसानों ने कहा हमारे धर्य की परिक्षा ना ले सरकार चिडावा सिंगाना सडकमार्ग बसिस्टेंड लाल चोक पर नहर की मांग को लेकर चल रहा किसानों का धरना किसान सभा के बैनर तले पिछले 204 दिन से जारी है मंगलवार को धरने की अध्यक्स्ता कर रहे नहर आंदोलन परवक्ता वे मीडिया परभारी विजेंदर सास्तरी ने कहा कि सरकार की हट धर्मीता वे नींद नहीं तूटी है किसान सभा के जिला उपाद्यक्स बजरंग बराला ने कहा कि सरकार किसानों के धहरिय की परिक्षा ना ले उन्होंने कहा कि किसानों को सरकार मजबूर कर रहे ही है कि हम उगर अंदोलन करें अवेद देशी सराव हतकड सराव बेचान करते हुए पाये जाने पर दो आरोपियों को किया गिरपतार पचेरी कला पुलिस थाना पुलिस ने अवेद देशी सराव हतकड सराव बेचान करते हुए पाये जाने पर दो आरोपियों को गिरपतार किया है आपकारी अधिनियम में कारवाई करते हुए कीम गठित कर रवाना की गई कीम को सूचना मिली सूचना मिलने पर 2 लिटर हथकड सराब की बोतले दिखाई दी जिसको चैक किया गया तो बोतल में अवेद हथकड सराब होना पाया गया इस परकार उक्त सक्स जैपाल को अपने कबजे में अवेध हदकड सराब रखना हुआ परिवन करते हुए पाय जाने पर गिरपतार किया गया है वहीं सातोर गाउं की रोही में सक्स संबूराम अवेध हदकड सराब बेचने के फिराक में बैठा हुआ था जिस पर पुलिस ने कारवाई करते हुए कुल तीस पवे भरे हुए मिले जिसे जब्त किया गया है और आरोपी को गिरपतार किया गया है मंडेला पुलिस ने बाइक चोरी के मामले में एक आरोपी को गिरपतार किया है अयूम उर्फ बावडी पुत्तर अयूब जाती व्यापारी उमर 35 साल निवासी खोरा मोहला वार नमबर 35 जुझनू को गिरपतार किया गया है प्रोडेक्शन वारंट पर गिरपतार किया गया है आपको बता दे कि हासन पुत्तर कासम खान जाती क्याम खानी निवासी वार नमर 22 आदर्श नगर जुझनू ने रिपोर्ट दर्ज करवाई थी कि वो मोहरम देखने के लिए मंडेला गया था उसकी बाइक वहाँ पर चोरी की गई होली चोगड के पास खड़ी कर मोहरम देखने के लिए गया था वहाँ पर बाइच चोरी हो गई खेटडी विधान सबा की बबाई उप तैसिल को पंचाय समिती बनाने की मांग खेटडी विधायक ने विधान सबा में उठाई मांग जिस पर काम का दवाब अधिक रहता है इसलिए एक और पंचाय स्मिती बनाई जाए पंचाय स्मिती के सभी मापदंड जैसे उप तैसिल रिको एरिया वाईजाज के लिए मैदान चार सो केवी जी एसस अई एन ओफिस पिएच डी ग्रामिन एविनल ओफिस समुदाइक स्वास्ते केंदर पुली स्थाना राज के कन्या महाविदाले दूद डेरी गिर्दावर हलका पटवारी हलका आदी मापदंड को बबाई पूरा करता है ऐसे में मांग की गई है कि बबाई को पंचाई समिती बनाया जाए पूराणिया है छेतर की कुल जन संक्या लगबग पांच लाक से ज्यादा है इतना विश्रित एरिया वाधिक जन संक्या के चलते आम जन को एक पंचाई समिती उप्युक्त नहीं है एक ही पंचाई समिती के होने के कारण का दबाव अधिक रहता है जिसके चलते सरकार की य खेत्री विदान्सवाद छेत्र की उपतेशिल बबाई जिसमें रिकोई एरिया हवाई जाज हेतु मैदान 400 कवी जीसे जीसेस एएन ओफिस पीएच डी खेत्री गिरामीन एवी एनल ओफिस ओफिस सामदा एक स्वास्ते केंद्र पुलिस थाना राज के कन्या माविदाले सरस दूद्ध डेरी गिरदावर हरका पटवार हलका जाथ हर तरफ से परिवहन से जुडाव जैसी सभी मामदेंड पूरे करता है निवेदन है कि खेत्री विदान्सवाद छेत्र के बबाई में एक नई पंचाई समिती सरजित की जाए धन्यवाद